अच्छा, यहाँ पे विशेष त्रिपाठी आए हैं, चले इनसे भी कुछ पॉइंट ले लेते हैं। बताएं विशेष त्रिपाठी क्या कहना चाहते हैं, बोलें।
सर ये कहना चाह रहे हैं ये कहना चाह रहे हैं सर, कभी आप वेद पे बोलते हैं, कभी आप ब्राह्मण पे बोलते हैं, कभी आप आत्मा पे बोलते हैं।
हम्म।
तो ये मैं जानना चाहता हूँ कि सर या यह ये एक पक्षीय है या फिर पूरा पूर्वाग्रह दुराग्रह से ग्रसित बातें हैं।
हम्म।
मतलब मैं ये जानना चाहता हूँ कि
अच्छा विशेष त्रिपाठी, आपने जो अभी एक सवाल खड़ा किया ना कि हम अ, वेद पे कभी बातें करते हैं, कभी आत्मा पे बातें करते हैं, कभी जो है हम ब्राह्मणिकल सिस्टम पे, कभी कास्टिज्म पे बात करते हैं कि कास्टिज्म खराब है।
जी। जी।
तो आपको नहीं लगता है कि कास्टिज्म खराब है?
सो तो है सर।
कास्टिज्म खराब है ना। अच्छा, ब्राह्मणिकल सुपरमेसी के बारे में आपका क्या कहना है?
आ, ब्राह्मणिकल सिस्टम सर आ, ऐसा माना जाता है जैसे कि ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र आ, मत- वो अपना काम करेंगी वो अपना काम करेंगी, इसलिए समाज में जो संतुलन बना रहेगा वो चलता रहेगा, ऐसा माना जाता है।
हम्म। अब प्रैक्टिकली ये पॉसिबल है क्या?
अब सर उस समय तो प, आ, क्या कहते हैं ये पॉसिबल था और समय चेंज हुआ।
किस समय?
बट अब ऐसा कि इतिहास इसमें लिखा गया है सर, इतिहास वैदिक युग वैदिक वैदिक पीरियड में ऐसा माना जाता है कि ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र का जो है काम।
कब कब था वैदिक पीरियड, कब था?
आप मान के चलिए सर, वैदिक पीरियड जो है यह चौ हाँ ये चौदह सौ ईस्वी के आसपास का था।
हम्म। चौदह सौ ईस्वी, फोर्टीन सेंचुरी, मुस्लिम मुस्लिमों के समय, मुस्लिम जब आए थे।
जी। ईसा ईसा पूर्व की बात कर रहे हैं सर।
अच्छा, आप ईसा पूर्व में चले गए।
जी।
वाह, काफी लंबी छलांग आप आपने तो लगा दी। अच्छा, तो चलें वहां पे ये बताइए, वेद में शूद्र शब्द कितनी बार आया है?
एक बार सर।
एक बार आया है। और वेद में टोटल श्लोक कितने हैं?
टोटल श्लोक सर हाँ दस दस हजार हाँ दस हजार के कुछ समथिंग आसपास के उसके हैं, लेकिन एक हजार अट्ठाईस श्लोक बताए गए हैं शब्द। हाँ, दस हजार के आसपास उसके शब्द हैं, एक हजार अट्ठाईस श्लोक उसके बताए गए हैं।
नहीं, आप ऋग्वेद की बता रहे हैं ना?
जी जी बिल्कुल ऋग्वेद के बता रहे हैं।
मैं चारों चारों श्लोक, हाँ मैं चारों वेदों की पूछ रहा हूँ कि टोटल कितने उसमें मंत्र हैं। श्लोक तो खैर नहीं होता, मंत्र कितने मंत्र हैं?
सर मैंने काउंटिंग तो नहीं किया, लेकिन इतिहास की किताबों में फिलहाल यही मिलता है।
चारों जब वेद आप मिलाएंगे ना तो वो होगा बीस हजार के करीब में, बीस हजार के लगभग होगा।
जी जी।
जी जी।
अच्छा, ये ऋग्वेद का टेंथ मंडल का नाइन्टी सूक्त का ट्वेल्व मंत्र है।
जी जी।
इसमें देखिए ये क्या कह रहा है। संस्कृत आप पढ़ पाते हैं ना?
हाँ, थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं।
हाँ, तो त्रिपाठी जी आप थोड़ा संस्कृत इस पढ़िए तो इसका क्या लिखा है।
ये ब्राह्मणोस मुख मासीद बाहु राजन्यकृत और तदस्य यद वैश्य पदभ्याम पदभ्याम शूद्रो अजायत ने ने विघटन का दैवी बीज बोते हुए कहा कि ब्राह्मण परमात्मा के मुख से, ये सब सर आई मेरे समझ से बाहर है, ये मैं नहीं मानता हूँ।
हाँ। अच्छा, ये वेद में जो लिखा है इसको आप नहीं मानते हैं?
ना।
अच्छा, तो पढ़ दीजिए, पूरा पढ़ दीजिए कि ब्राह्मण परमात्मा के मुख से।
विघटन का दैवी बीज बोते हुए कहा कि ब्राह्मण परमात्मा के मुख से, क्षत्रिय उसकी भुजा से, वैश्य उसकी जंघाओं से और शूद्र उसके पैरों से पैदा हुए। सर इसका देखिए अर्थ, जैसे कहते नहीं है, आप क्लास में पढ़ाते हैं, विद्यालय में आप पढ़ाते हैं, सारे बच्चे एक जैसा नहीं समझते हैं।
हम्म। हम्म।
सेम सिचुएशन यहाँ पर ये इस इस सूक्त को लेकर है। जैसे इस सूक्त को आप पढ़ते हैं, आप अपने तरीके से इसकी व्याख्या करेंगे, कोई दूसरा आएगा उसको अपनी तरीके से व्याख्या व्याख्या करेगा, मैं आऊंगा मैं अपने तरीके से व्याख्या करूंगा, ठीक।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो अलग अलग विचारों का इसमें समन्वय हो सकता है, अलग अलग लोग इसमें अलग अलग तरीके से व्याख्या कर सकते हैं।
अच्छा चलिए, ये जो है ये थोड़ा पढ़िए तो अध्याय गीता का अध्याय 18 का 43 श्लोक थोड़ा पढ़िए।
सौर तेजो धृतदाक्ष युद्धे चाप्य पलायनम, ये सर मुझसे मत पढ़े, जो मैंने पूछा उसको केवल बताइए आप।
अच्छा, हिंदी हिंदी वाला ही पढ़ दीजिए ना।
शूरवीरता, तेज, धैर्य, चतुरता और युद्ध में ना भागना, दान देना और स्वाभिमान, ये सब के सब ही क्षत्रिय के स्वाभाविक कर्म हैं।
अच्छा, ये बताइए कि जो वैदिक सभ्यता आप लोग बता रहे हैं उसमें युद्ध वगैरह होता था क्या?
अब जाहिर सी बात है सर, अब उसमें से उल्लेख तो आया है तो होता ही होगा।
अच्छा, वो ह- लड़ते किस हथियार से थे, कौन से धातु का हथियार बनाते थे वैदिक काल में?
अब सर देखिए, वैदिक धर्म में आयस आयस करके दो दो तीन आए, लोहित अयस, श्याम अयस, हालांकि इस, इसकी व्याख्या सटीक लोग।
हाँ, लोहित लोहित शब्द जो आया है, लोहित शब्द वो तांबे के लिए आया है, तांबे के लिए।
जी। हाँ ठीक है, वही तो मैं बता रहा हूँ।
पाली में लोहित तांबे को कहा जाता है। और अयस जो है, अयस भी कहा गया है उसको, तांबे को ही कांसे को कहा गया है।
जी जी जी।
और कृष्ण अयस कहा है, कृष्ण अयस कहा है बाद में लोहे को, वो जबरदस्ती का शब्द है कृष्ण अयस।
हम्म हम्म। हम्म।
तो अब ये देखिए आप मुझे कि लोहा का तो आविष्कार बुद्ध के बाद हुआ है, ये तो भारत का ही जो आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट है वो भी बात प्रमाणित कर चुका है कि उसका प्रयोग लोहे का मिलता नहीं है ईसा के 600 साल पहले का।
कौन कौन कह रहा है सर, कौन कह रहा है?
तो वे ये तो प्रमाणित है ना, ये तो आपके जो है इस पे पूरी एक वीडियो बनाई है।
आर्कियोलॉजिकल अच्छा ठीक।
हाँ, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मैंने इसका दिखा रखा है। हाँ, बीबी लाल से लेकर और भी बहुत सारे लोग हैं, ये लोग प्रमाणित कर चुके हैं कि ईसा से 600-700 साल पहले जो है लोहे का प्रयोग मिलता नहीं है भारत में। तो अब जो है, हाँ, अब ये बताइए मुझे कि वैदिक काल में लोग लड़ते किससे थे?
अच्छा अच्छा।
क्षत्रिय के बारे में लिखा गया है कि सूरवीरता, ये किस चीज से सूरवीरता दिखाता था वैदिक काल में? और तेज, धैर्य, चतुरता, युद्ध में न भागना, युद्ध किससे करता था कि इसको भागने की जरूरत नहीं पड़ती थी?
ठीक है, मैं बता
और ये क्षत्रिय का स्वाभाविक क्रम कैसे था?
ठीक है, मैं बताता हूँ।
हम्म, बताएं।
ठीक है, ये आप अभी अभी आपने अभी कहा है कि बुद्ध से पहले आ, लोहे का कोई प्रमाण नहीं मिलता है, है ना?
हम्म।
यही तो कहा है आपने।
हाँ, हथियार, लोहे के हथियार वगैरह नहीं मिलते हैं। हम्म।
नहीं नहीं, बस आपने लोहे पर केवल बात कीजिए, लोहे का प्रमाण नहीं मिलता है ना?
अच्छा, उसी पे कर लेंगे ना। लो, लोहा मिलेगा तभी तो उसका हथियार भी बनेगा ना। तलवार वलवार बनाने के लिए पक्का लोहा होना जरूरी है।
हाँ हाँ। जी बिल्कुल बिल्कुल। अतरंजी खेड़ा एक जगह है जहां से लोहे का प्रमाण मिलता है, जो एक हजार ईसा पूर्व के आसपास का है। अतरंजी खेड़ा भैया, अतरंजी खेड़ा।
शेयर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए।
हम शेयर सुनिए, मेरे पास ये पीडीएफ नहीं है इस इस चीज का, लेकिन मेरे पास जो भी वैलिड पॉइंट है मैं आपको बता रहा हूँ, उसको आप सर्च करिए, चाहे जो भी हो, जहां से भी हो।
अच्छा। हम्म हम्म
ऐसा इतिहासकारों का मत है कि पुरातत्व का भी मत है, अतरंजी खेड़ा से लोहे का प्रमाण मिला है और उसके बाद अहिछत्र से भी मिला है।
हम्म हम्म। तो नहीं, प्रमाण मिला है, लेकिन कितना कितना पुराना मिला है इसका कैसे वेरिफिकेशन होगा?
लो वही तो मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ।
नहीं, क्योंकि इसको लिखा है ना, इसको आप वीडियो 177 मेरा देखेंगे साइंस जर्नी पे, तो वहां पे मैंने कई सारे सोर्सेस से ये दिखाया है कि ऑलरेडी जो है ना।
ये बताइए। देखिए सुनिए महोदय, महोदय, आप मुझे बोलने का मौका दें कि आप ही खुद जस्टिस,
हाँ, मैं दे रहा हूँ, दे रहा हूँ, बिल्कुल दे रहा हूँ, बिल्कुल। नहीं नहीं, आप जो पूछे हैं उसी का तो मैंने जवाब दिया ना।
आप ही न्याय कर लेंगे, आप ही जज बन जाएंगे।
अरे भाई साहब, आप इतना बोल क्यों रहे हैं? मैं तो बोलने ही तो दे रहा हूँ, उस समय से आप ही तो बोल रहे हैं। मैंने आपने पूछा, मैंने कुछ जवाब दिया, आप तुरंत ही फायर हो गए। हम्म।
कुछ भी कहिए बस।
आपने जो कहा अभी अंजनी खेड़ा का कि हजार साल पहले, तो इसमें तो इस जगह की तो खोजाई ही 1961 और 62 में किया था, अलेक्जेंडर कनिंघम ने किया था। वो भी चीनी यात्री युआन चुआंग का लिखित पिलोशान नामक स्थल है, वहां पढ़ के बुद्धिस्ट जो एक यात्री है उसके नोट्स से पढ़ के अलेक्जेंडर कनिंघम ने इस जगह को खोजा था। आप इसमें जो है वैदिक काल घुसेड़ दिए, ये तो आप लोगों को भी नहीं पता है इस जगह को।
<laughs> अरे मेरे भाई, आपने लोहे की बात की।
हाँ, कहाँ कहाँ से आप ये बताइए, कहाँ कहाँ से, ये बताइए आप कहाँ कहाँ से ये सारी चीजें लेकर आते हैं? जब खोजता हूँ तो वो सारी की सारी बुद्धिस्टों की निकलती है। इसमें तो कहीं लिखा नहीं है कि आपका यहाँ वैदिक वैदिक काल था, यहाँ पे लोहे का प्रयोग करते थे। इसमें तो साफ साफ लिखा है। रुकिए, पीडीएफ पे शेयर कर देता हूँ, पब्लिक को भी थोड़ा पता चले ये देखिए, ये लिखा है अतरंजी खेड़ा परिचय। इस स्थल की खोज 1961-1962 ईस्वी में अलेक्जेंडर कर्निंघम ने की थी। कर्निंघम ने चीनी यात्री युआन चुआंग द्वारा लिखित पिलोशान नामक स्थल का अतरंजी खेड़ा से समीकरण किया है। अबुल फजल ने आईने अकबरी के अतरंजी का उल्लेख कन्नौज सरकार के एक महल के रूप में किया है। ये तो बताइए कन्नौज सरकार के महल के रूप में क्या है? यहाँ 1962 ईस्वी में परीक्षणात्मक खुदाई की गई। 1964 ईस्वी में सात वर्षों तक लगातार उत्खनन से यहाँ प्राग ऐतिहासिक सांस्कृतिक स्थल खोज निकाला गया। प्राग ऐतिहासिक सांस्कृतिक स्थल, प्राग ऐतिहासिक समझते हैं, जिसका लिखित प्रमाण नहीं हो उससे पहले का वो खोज निकाला, वो हुआ 1964। और प्रारंभिक उत्खननों का निर्देश मुस्लिम विश्वविद्यालय अलीगढ़ के प्रोफेसर नूरुल हसन और आरसी गौड़ ने किया है। तो यहाँ पे पौने दो हजार वर्ष ईसा पूर्व से लेकर अकबर के शासन काल के अवशेष प्राप्त हुए हैं। तो ये बताइए, ये तो इंडस वैली सिविलाइजेशन का बता रहा है ना, आपके वैदिक काल का थोड़े बता रहा है। ये तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में चला गया ना ये चीज है। आप इसको वैदिक काल में बता रहे थे, हजार साल बता रहे थे, ये तो वहां पहुंच गया इंडस वैली में।
बात आपकी घूम बात बात आप क्यों घुमा रहे हैं?
कहाँ घुमा रहे हैं?
मैंने केवल, आपने लोहे का प्रमाण पूछा, मैंने लोहे का प्रमाण बताया, राइट?
लोहे का प्रमाण आपने कहा, लोहे का प्रमाण एक हजार साल पहले, और आपने उसको जोड़ा था किससे? अ, वैदिक काल से। लेकिन यहाँ पे जो मैं देख पा रहा हूँ ये बता रहा है कि ये तो इसके प्रमाण जो सबूत हैं वो तो जा रहे हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन में। एक मिनट, मैं यहाँ पे शेयर कर देता हूँ, पब्लिक को भी दिख जाए, नहीं तो आप जो है ना, आप लोग ये ये रहा ये पेज देखिए, अतरंजी खेड़ा परिचय, ये पेज मैंने खोला था। अब ये कितनी जानकारी ये दिया है, जो भी इसने जानकारी लिया है वो सामने है, पढ़ लीजिए, खुद भी पढ़ लीजिए, इसको देख लीजिए, साफ साफ ये लिख रहा है ये।
वो प- पहले पहले तो आप म्यूट हो जाइए, मुझे कहने दीजिए, या तो आप ही बोल लीजिए, आप ही डिसीजन ले लीजिए, आप ही न्याय न्याय कर दीजिए, ठीक?
हाँ, ज्यादा मत बोलिए, देखिए मेरे चैनल पे ना ज्यादा बोलने से कोई फायदा नहीं होगा। आपको मैंने कह दिया जिस चीज पे बात चल रही है उसी पे मैं बात कर रहा हूँ, मुद्दा भी नहीं भटक रहा है।
कि, कि, अच्छा कि, अभी मैं जित,
समय की कमी हो तो बता दो फिर मुझे, किसी और दिन जोड़ लूंगा मैं।
जितनी जितनी देर से मैं आया हूँ कितना बोला हूँ ये आप बताइए।
समय की कमी नहीं है ना, मैं पूछ रहा हूँ, मैं पूछ रहा हूँ समय की कमी नहीं है ना? समय की कमी है,
चलिए चलिए, ठीक है ठीक है, आप ही कहिए, बोलिए।
ठीक है ना? हाँ तो फिर ठीक है। अब बात करते हैं ना। अब ये आप मुझे बताओ, वैदिक काल का सबूत मिला है क्या? एक भी हथियार मिले हैं वैदिक काल में? आपने जो कहा पैंतीस सौ साल पहले, पंद्रह ईसा से पंद्रह सौ साल पहले, चौदह सौ साल पहले वैदिक काल था, क्या एक भी हथियार मिला है वहां पे लोहे का? बताएं विशेष त्रिपाठी।
मेरी मे, इस सब मुद्दे पे मैं बाद में बात करूँ, पहले मेरा जो मुद्दा उठा था उस पर पहले आप बात करें।
हम्म। क्या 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 मुद्दा? मैं भी तो वही मुद्दे पे बात कर रहा हूं मैं।
आपने कहा कि भैया हथियार एक हजार साल पहले मिले हैं, लोहा मिला है, तो लोहा का पूछ लिया मैंने कि हथियार कब मिले हैं बता दो आप, वैदिक काल में।
आपने पूछा कि लोहे का प्रमाण।
मैंने को कोई अलग थोड़ी पूछा है।
हाँ मिला है, सिनौली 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 से मिला है।
चलो आप क्या पूछना, हाँ, बताओ। सिनौली कौन सी सभ्यता है? वैदिक काल की घटना है क्या सिनौली?
सिनौली से मिले ढाल और कॉपर हुड के प्रमाण ये सिद्ध करते हैं कि लोग योद्धा थे, जिसकी तिथि वही बताई जाती है जो हड़प्पा सभ्यता के बाद निकली थी।
हाँ, अच्छा, ठीक है, ठीक। अच्छा, हम्म, वैदिक काल का है क्या सिनौली? पूछ रहा हूँ सिनौली जो है, सिनौली वैदिक सभ्यता का है क्या? कितना पुराना है सिनौली?
जी हाँ, वैदिक सभ्यता।
है जी।
सिनौली सत्रह सौ ईसा पूर्व के आसपास का है।
हम्म हम्म। अच्छा, तो वो किसमें आएगा, हड़प्पा में आएगा या फिर इसमें आएगा, ए, आपके तथाकथित सो कॉल्ड वैदिक में?
हड़प्पा, हाँ, हड़प्पा के उत्तरोत्तर काल में आएगा।
हड़प्पे में ही तो आ रहा है ना?
उत्तरोत्तर काल यानी अंत में, ये भी शब्द पे ध्यान दीजिए।
हाँ। अच्छा अच्छा, क्या लोहे के हथियार मिले हैं क्या उस पे?
जी अवश्य मिले हैं, लोहे के हथियार अवश्य मिले हैं।
अच्छा, तो इसमें तो फिर आपके जो सिनौली वाले जो पब्लिक होगी उसको फिर क्या किया गया है, दफना या मुस्लिम की तरह दफना दिया गया था क्या फिर?
बात को आप घुमा क्यों रही हैं, मैं नहीं समझ पा रहा हूं।
मैं वही तो पूछ रहा हूँ ना, आपने कहा, आपने जो कहा, मैं पूछ रहा हूँ आपके आपके धर्म ग्रंथ में कृष्ण ने कहा है क्या कहीं पे?
मैंने जो पूछा वो आप बताइए ना।
गीता जो मैंने दिखाया अभी क्षत्रिय का पूछा, आपने बोले कि भाई सूरवीरता से, हाँ हाँ वही, एक मिनट एक मिनट, अरे
अब आप कृष्ण अब आप कृष्ण पे पहुंच गए, अब आप जो है सिनौली पे पहुंच गए, ये मैं समझ नहीं।
मैं वही चीज दिखा रहा हूँ, गीता पे ही बात चल रही थी यार, क्यों भागते हो यार? गीते पे ही बात चल रही थी। मैंने पूछा कि भैया लड़ते किससे थे, आप कह रहे हो कि मैं मुद्दा बदल रहा हूँ। मैं कभी मुद्दा नहीं बदलता, मैं बिल्कुल ए टू जेड टॉपिक पे ही रहता हूँ। आपको मुझे लगता है कि आपको ना आईक्यू थोड़ा सा बैलेंस कीजिए, टॉपिक क्या चल रहा है। अभी आपने मुद्दा अलग से एक जोड़ दिया सिनौली को। मैंने पूछा वो हड़प्पा क्या है या आपके वैदिक काल का, आप कह रहे हो हड़प्पा का, सबूत देना था आपको वैदिक का, मुद्दा आप खुद घुमा रहे हो, आप खुद भटक रहे हो, आरोप मेरे ऊपर लगा रहे हो। ये देखो पब्लिक सब जानती है, पब्लिक को आप बेवकूफ नहीं बना सकते। विभेश त्रिपाठी जी टॉपिक पे रहें, इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है। ये हम लोग गीता पे ही बात कर रहे थे, तो आपके गीता में तो कहीं लिखा हुआ है क्या कि इंसान जब मरे तो उसको दफना देना चाहिए, उसके शस्त्रों के साथ दफना देना चाहिए? भाई आपका जो भीष्म पितामह जब मरा था, या आपके जो अभिमन्यु मरा था, जो लड़ाइयाँ आपके यहाँ जो महाभारत में दिखाई गई है, उसमें जब कोई सूरवीर या योद्धा मरता था तो उसका तीर धनुष लेकर उसको दफना दिया जाता था क्या? अगर दफना दिया जाता हो तो बताइए सिनौली वाली घटना फिर आपकी ही हो जाएगी। बताएं विशेष त्रिपाठी, आपके महाभारत में किसी को हथियार सहित दफनाया जाता था क्या? बताएं। और औरतों को भी दफनाया जाता था क्या साथ में? बोलिए बोलिए, मैंने आपसे पूछा है, अगर आप उत्तर दे पाएंगे तब तो अच्छी बात होगी, क्योंकि आपने तो कह दिया कि सिनौली भैया जो है, सिनौली आपके हथियार मिले हैं सिनौली में, और सिनो वो आप ही का है, तो आपका है तो फिर बताना पड़ेगा कि भैया आपके यहाँ कौन से धर्म ग्रंथ में, ये देखिए क्या लिख रहा है, who were the warriors of Sinauli, India largest, ये क्या बरियल साइट लिखा हुआ है? बरियल मतलब क्या होता है भावेश त्रिपाठी, थोड़ा बताइएगा मुझे हिंदी।
That's four thousand years old. इसमें तो वैदिक काल भी नहीं लिख रहा है, ये तो कुछ हड़प्पा हड़प्पा इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात कर रहा है ये तो। अच्छा, बरियल का क्या मतलब होता है भावेश त्रिपाठी बताएं?
योद्धा, वरियर का मतलब योद्धा।
बरियल का मतलब योद्धा होता है।
हम्म।
आपने तो मतलब मेरी तो नॉलेज बढ़ा दिया एकदम, कैसे आपको क्या बताएं।
<laughs> वॉरियर्स लिखा है ना।
वरियर्स नहीं, बरियल बोल रहा हूँ, बरियल।
बरियल इसमें दिखाई नहीं दे रहा है।
वॉरियर्स मतलब तो सबको नहीं दिखाई दे रहा, आप पढ़ेंगे तब तो दिखाई देगा ना।
अच्छा नहीं, दिखा दिखा दिखाई दिया, दिखाई दिया। भाई मैंने जो पूछा है आप उसको बताइए, ये मुझे मत बताइए कि ये बरियल लिखा है कि ये क्या है।
हाँ, नहीं आ, नहीं आपने टॉपिक यहाँ पे ले आए हैं ना कि आपको सिनौली में आपके हथियार मिल गए हैं, आपके जो हैं योद्धा महाराजा मिल गए हैं, तो आपको तो बताना पड़ेगा आपकी भाई ये जो मैंने सिनौली खोल के दिखा दिया ना, आप लोग क्लेम जो करते हो तो मैंने कोई खराब काम थोड़े किया है, मैंने खोल के बस दिखा दिया है कि ये तो जो कब्रें दिख रही हैं, अब आपके कोई राजा महाराजा आपके क्षत्रिय तथाकथित हथियार के साथ दफनाए जाते हों तो बताइए फिर हमें, हम लोग भी जाने कि भैया आपकी कोई सिविलाइजेशन दफनाने वाली थी और हथियार के साथ दफना दिए जाते थे। महाभारत तो कितना पांच हजार साल पहले था ना, ये भी तो चार हजार साल पहले है।
अवश्य बिल्कुल दफनाया जाता था। और एक नहीं, ये ऐसे कई प्रमाण मिले हैं।
अच्छा। हम्म हम्म।
सुनिए, महापाषाण संस्कृति में भी हो लोहे को दफनाने का साक्ष्य दक्षिण भारत में मिला है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
चाहे जो भी स्थल हो, जहाँ चाहे कर्नाटक हो, आंध्र प्रदेश हो, को, कोई भी मतलब है, दो तीन।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, ये सब बात आपके, आप ये सब बात जो है आपके पंडित लोग जब लिखते थे, जो ये रामायण महाभारत, ये तुलसीदास, ये रामायण, ये सब लिखते थे, पुराण लिखते थे, इन लोगों को ये बात पता थी कि नहीं पता थी
क्या?
कि भाई हमारे महापुरुषों को दफनाया जाता था कि जलाया जाता था हथियार सहित अग- और रथ सहित ही दफना दिया जाता था, ये बात उनको पता थी कि नहीं पता थी, या अभी पता चली है जब खुदाई से जब पता चला है तब पता चली है?
मेरे भैया, जैसे आप व्यक्तिवादी वाली बात मत करें, ब्राह्मण ब्राह्मण वगैरह मेरे सामने मत कहें।
हाँ, आप ब्राह्मण नहीं है क्या?
भारत में एक नहीं, कम से
आप ब्राह्मण है कि नहीं है, पहले ही बताइए, आप ब्राह्मण है कि नहीं है?
आए, नहीं नहीं, मैं ब्राह्मण नहीं हूँ, मैं एक सीधा साधा इंसान हूँ जिसको भगवान ईश्वर ने बनाया है, मानव।
हाँ हाँ, अच्छा, ई- ईश्वर ने आपको बना दिया है, बहुत अच्छी बात है। तो जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब देने से आप काहे बच रहे हैं, बच रहे हैं या भाग रहे हैं, ये बताइए।
हाँ। क्या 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 आप पूछ रहे हैं?
मैं पूछ रहा हूं कि आपके किस धर्म ग्रंथ में लिखा है कि जब कोई क्षत्रिय मर जाए तो उसके बीवी उसको हथियार सहित उसके घो उसका जो वो रथ है उसके सहित ही उसको दफना दो, ये कौन से आपके धर्म ग्रंथ में लिखा है? आपके धर्म ग्रंथ जो हैं आप लोग बताते हो कि भाई अ, उपनिषद लिखा गया, उपनिषद लिखा गया है ईसा से पहले।
मैंने
आप बताते हो कि वेद भी उसी समय लिखा गया है, इसके बाद लिखा गया है वेद। ये जो घटना चार हजार साल पहले है और चौंतीस सौ साल पहले आप उ- नहीं, उससे भी चार पांच सौ साल बाद आप वेद लिख रहे हो, तो आप उसमें कहीं लिखा है कि क्षत्रियों को हथियार सहित दफना देते थे? कहीं पे आपके किसी धर्म ग्रंथ में, किसी धर्म ग्रंथ में आपके ब्राह्मण को पता भी था कि जब कोई योद्धा था तो उसके हथियार के सहित दफना देते थे, ये पता था कि नहीं पता था, ये बताओ।
मैंने तो ऐसा कोई महोदय, मैंने ऐसा कोई दावा किया ही नहीं है, ना मैंने कोई कभी कुछ कहा।
अभी तो दावा कर रहे हो, आपने तो दावा किया ना कि इतने वहाँ प्रमाण मिल गए, वहाँ प्रमाण मिल गए।
क्या?
अरे तो प्रमाण मिल गए तो आपके कैसे हुए वो प्रमाण? यही तो पूछ रहा हूँ मैं। जब तक आपके धर्म ग्रंथ से मैच नहीं करेगा तो वो आपके प्रमाण कैसे हो जाएगा? यही तो पूछ रहा हूँ मैं।
इतिहास की सबसे बड़ी, पहले मेरी बात सुनिए, इतिहास की सबसे बड़ी, इतिहास का सबसे बड़ा द्वंद्व यही है कि जो साहित्य में मिलता है वो पुरातत्व में नहीं, और जो पुरातत्व में मिलता है वो साहित्य में नहीं।
मैच तो करना चाहिए ना। हम्म, बोले। हाँ, सुनूँगा मैं। हम्म।
लेकिन यहाँ पर फिर ये भी ध्यान देना होगा कि बुद्ध के
अच्छा, तो इसका मतलब वो, अच्छा नहीं, ये कौन बोल दिया कि नहीं मिलता है साहित्य में? ये किसने कह दिया कि जो साहित्य है या लेखनी में जो है वो पुरातात्विक प्रमाण नहीं मिलता? आपको तो पता ही नहीं है कि जितने बौद्धों के जितने धर्म स्थल खोजे गए हैं, अंग्रेजों ने खोजे हैं, वो सारे उनके नोट्स।
बात को आप लेकर भाग लेते हैं तुरंत, पूरी बात तो आप सुनते ही नहीं है।
नहीं नहीं, भागो मत, भागो मत, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, विशेष त्रिपाठी, एक मिनट रुक जाएँ, थोड़ा सा, थोड़ा पानी पी लीजिए। जैसे मैं सही पॉइंट जहाँ एग्जैक्ट करता हूँ वहीं तुरंत तिल मिला जाते हो। आपने कहा कि पूरी दुनिया में जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस वो साहित्य से नहीं मैच करती। भारत में पूरा का पूरा आर्कियोलॉजिकल एविडेंस ही साहित्य से निकाला गया है जो बुद्ध का है। अभी मैंने आपको जिसका नाम लिया था, आपने उसको खोल के दिखाया, वो भी कर्निंघम ने खोला पढ़ा था, किसके नोट्स पर? When song के नोट्स पर। उसी तरह से फाहियान के नोट्स, ह्वेन सॉन्ग, इत सिंह, इनके नोट्स पढ़ पढ़ के कर्निंघम और तमाम जितने भी स्कॉलर्स थे उस समय के, सबने आर्कियोलॉजिकल एविडेंस खोज खोज के बुद्ध को खोज निकाला, उनके सारे जगहों को खोज निकाला। आप बोल रहे हैं मैच ही नहीं करता, आपका मैच नहीं करता है ये कहिए, बाकियों का मैच करता है, आपका ही मैच नहीं करता है, क्योंकि आप लोगों को एग्जैक्टली पता ही नहीं है कि क्या था। आप लोगों ने काल्पनिक चीजें खड़ी की हैं, आपने जो है फर्जी चीजें, कहानियाँ, कथा कहानी खड़ा कर दी है और उसके आधार पर आप गपोड़ते हो। अब जब पीछे जब खुदाई होती है तो कुछ और मिलता है जो मैच नहीं करती, उसमें भी जबरदस्ती घुस जाते हो बताने के लिए ये भी हमारा ही है। अरे तो मैच क्यों नहीं करता? आपके पांच, आप जो है दावा करते हो कि रामायण महाभारत आप लोगों को पता है, आपको संस्कृत पता नहीं क्या क्या चीज पता है, आपको वेद पता है, और आपको यही सब नहीं पता था कि क्षत्रिय को तीर धनुष और इनके साथ ही दफना दिया जाता था, लड़कियों को भी दफना दिया जाता था। आप जलाते फिर रहे हो। आपने महाभारत में क्या दिखाया है? अभिमन्यु मर जाता है तो उसको आग दिया जा रहा है, आग देते हुए कसम खा रहा है अर्जुन कि मैं बदला लेकर रहूँगा, मेरे बच्चे को मार दिया इन लोगों ने। भीष्म पिता को आप लोग आग दे रहे हो, जला रहे हो, हर जगह आप जलाते हुए दिख रहे हो। और यहाँ पे मैंने दिखा दिया खोल के कि सिनौली में भैया दफनाया गया है, तो आप मुझ पर ही थोपना शुरू कर दिए कि मैं वो बदल रहा हूँ। तो भावेश जी, अब ये लास्ट पॉइंट है, आखिरी पॉइंट, जो कहना है आपका स्पष्ट क्लियर कर दो, कोई पॉइंट हो वो पूरी तरह से क्लियर कर दो, वो आपका लास्ट पॉइंट होगा, पब्लिक भी आपकी बात समझ जाएगी कि आप क्या कहना चाहते हैं। चले,
अब मुझे कुछ नहीं कहना है, जो भी कहेंगे आप कहेंगे, क्योंकि आप बहुत ज्यादा विद्वान हैं।
हम्म।
मेरी
देखिए विशेष त्रिपाठी, जब भी मैं समय दूँ आपको, आपको बोलना पड़ेगा, आप नहीं बोलोगे फिर रोते रह जाओगे। मैंने अभी आपको मौका दिया, आप समय गंवा रहे हो। अब बीच में ही जब मैं बोल रहा हूँ उसी बीच में आपको क्यों बोलना है? आपको समय दिया जा रहा है कि भैया आप बोलिए, तो अब बोलना चाहिए आपको। रोने से और भागने से काम नहीं चलेगा, ठीक है ना? आप बोले, मैं पूरा समय दे रहा हूँ आपको।
आपको भरपूर समय दिया है मैंने।
सच आप सुनना नहीं चाहते हैं।
मुझे लगता है कि आपके पास कोई पॉइंट नहीं बचा है। हम्म।
चाहे मैं आपको आर्कियोलॉजिकल एविडेंस दे सकता हूँ, जिस किसी का भी एविडेंस चाहे मैं दे सकता हूँ।
हम्म। दीजिए। दीजिए।
मैंने ये सुनिए, मैंने इतिहास से एमए पीएचडी किया है भैया।
दीजिए। दीजिए, मुझे एविडेंस दीजिए। मुझे एविडेंस दीजिए कि मुझे एविडेंस दीजिए कि आपके कौन से क्षत्रिय को हथियार सहित दफनाया जाता है, और लड़कियों को भी, औरतों को भी, औरतें भी लड़ती थी साथ में, उनको हथि और घोड़े सहित ही दफना दिया जाता था।
किसका चाहिए?
बताइए मुझे।
एक नहीं, भारत में ऐसे अनेकों स्थल हैं जहां पर स्त्रियों और पुरुषों, कुत्तों, भेड़ियों, यहाँ तक कि दफनाया गया है।
हम्म। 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 हम्म।
एक नहीं, ऐसे सैकड़ों स्थल मिलेंगे आपको।
हम्म। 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 अच्छा। अच्छा, आपके कौन से साहित्य इसकी पुष्टि करते हैं जिससे ये पता चले कि ये आप, मतलब ये आपके धर्म का हिस्सा नहीं है?
इसकी कोई साहित्य पुष्टि नहीं करता है। इसकी साहित्य पुष्टि करता है, एट याद नहीं है।
इसका मतलब आपके धर्म का ये हिस्सा नहीं है। मतलब आपके जो आज लोग दावा करते हैं, आपके जो लोग दावा करते हैं कि पुरानी सारी संस्कृति वो ओरली ट्रांसफर करते हुए आए हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर करते आए हैं, उन लोगों को ये सब जानकारी नहीं है, वो लोग झूठ बोलते हैं।
क्या हिस्सा नहीं है?
आप ये कहना चाहते हैं? बोले।
अब अगर साहित्य में अब अगर साहित्य में ऐसा है और पुरातत्व में ऐसा पाया तो जाहिर सी बात है दोनों में मैच होगा, और होना होता ही है, ऐसा होता ही है।
हम्म। हम्म। हाँ, तो बताइए ना। हाँ, तो बताइए कहाँ पे लिखा है, कहाँ पे लिखा है? अच्छा, एक चीज बताइए मुझे, र- रामायण और महाभारत काल्पनिक है कि इतिहास है?
बहुत सारी जगहों इतिहास है, रा, रामायण महाभारत इतिहास है।
हम्म। अच्छा, महाभारत कितने साल पहले हुआ था?
महाभारत नौ सौ ईसा पूर्व के आसपास हुआ था।
900 ईसा पूर्व। और रामायण?
हाँ, रामायण इसका कोई, हाँ, इसका दो तीन पुरातात्विक प्रमाण मिला है। हालांकि इसमें द्वंद, इतिहासकारों में द्वंद चल रहा है कि इसको वैलिड माना जाए या अनवैलिड माना जाए।
हम्म। हम्म। कितना साल पहले?
हाँ, इसके इसके कम से कम सौ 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 वर्ष पहले, यानी कि एक हजार वर्ष पहले।
अच्छा, एक हजार वर्ष पहले अ, रामायण हुआ है। Then फिर नौ नौ सौ ईसा पूर्व जो है अ, महाभारत हो गया है, आप ये कहना चाहते हैं?
देखिए, इस
और वेद वेद की उत्पत्ति कब हुई है?
चौदह सौ ईसा पूर्व के आसपास माना जाता है।
अच्छा, चौदह सौ। तो सिनौली जो है ये वैदिक काल से पहले का है, आपके आपके वैदिक काल से पहले का है।
जी बिल्कुल पहले का है।
तो आपके जो ये जो वैदिक वाले जो रचना किए थे ये लोग, कैसे वेद की रचना किया, उससे पहले की जो सभ्यता थी उसके बारे में ये लोग कुछ नहीं जानते थे?
बिल्कुल जानते थे।
तो इन्होंने कहीं तो लिखा होगा ना कि जो क्षत्रिय को, जो मैंने अभी आपको एक कोट दिखाया कि भाई लिख रहा है कि क्षत्रिय जो है ब्रह्मा के शोल्डर से पैदा हुआ, मुंह से पैदा हुआ, ये बातें वेद में लिखी हुई हैं, मैं किसी और का नहीं दिखाया। मनुस्मृति तो दिख में तो लाइन से लिख दिया है कि ब्राह्मण का ये काम है, क्षत्रिय का ये काम है, सारा चीज लिखा हुआ है, गीता में भी लिखा हुआ है। तो वेद में जो बात लिखा है तो वेद के लोग ये बात नहीं जानते थे क्या कि कोई इंसान मुंह से कैसे पैदा हो सकता है, फिर जो है वो शोल्डर से कैसे पैदा हो सकता है, और इंसान जो है चार भाग में कैसे पैदा हो सकता है? अच्छा, स्त्रियों को भी आपने शूद्र कहा है आपके जितने धर्म ग्रंथ हैं, जबकि सिनौली वाला एक्सकेवेशन में दिखा रहा है कि जो औरतें हैं, जो औरत है उसके साथ हथियार है, बाकायदे वो लड़े लड़ने वाली योद्धा लग रही है, तीर धनुष में माहिर दिख रही है। आपके यहाँ तो जो शिक्षा भी दी जा रही है मनुस्मृति में, मनुस्मृति की शिक्षा है, उसमें स्त्री शिक्षा से वंचित की गई है। स्त्री शिक्षा की ही बात नहीं है, उपनयन की बात नहीं है, सिर्फ वहां पे पूरा का पूरा चैप्टर ही है, सेकंड चैप्टर थर्ड चैप्टर जो है वो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य इन तीनों द्विज बना के उन तीनों को ही शिक्षा दे रहा है। क्षत्रिय को क्षत्रिय वाली शिक्षा दे रहा है, कुछ भी दे रहा है, लेकिन स्त्रियों को शिक्षा देने की बात नहीं है, जबकि सिनौली में तो स्त्रियां लड़ाकू हैं। तो आपने जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन जहां पे ये सारी चीजें नहीं थी, बीच में अचानक से किसको ब्रह्मा के दर्शन हो गए जिसने वेद की रचना कर दी?
मैंने ऐसा कुछ कहा?
मैं आपसे पूछ रहा हूं ना कि वेद की रचना कैसे हुई।
मैंने आपसे ऐसा कुछ कहा कि वेद की रचना ब्रह्मा विष्णु महेश वगैरह किसी ने किया?
आपने मैंने तो मैं तो बोल ही नहीं रहा हूं आपसे कि आपने ऐसा कुछ कहा, मैं तो कह रहा हूं कि आपके वेद की रचना कैसे हो गई, यही तो पूछ रहा हूं मैं कि वेद की रचना रामायण।
नहीं, ये श्रुत परंपरा भारत देश में, सुनिए, भारत देश में श्रुत परंपरा के अनुसार पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी ये ज्ञान लोगों से होता हुआ आया है, अनादिकाल से, आज से नहीं, अनादिकाल से।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। कब से? कब से? कब से? अनादिकाल से। अच्छा अच्छा, अनादिकाल मतलब अनादिकाल कुछ तो होगा, समय थोड़ा बता दीजिए हमें।
नहीं, उसका ना कोई आदि है ना कोई अंत है।
अनादिकाल का। हम्म। मतलब आप कहना चाहते हैं पाषाण काल से भी पहले का, हिम युग से भी पहले का,
कुछ भी आप समझ लीजिए।
आइस एज से भी पहले का।
आइस एज, आइस एज तो एक, देखिए महोदय, जहां जब कोई प्रमाण मिल जाता है ऐसा लोग मानते हैं, लेकिन लेकिन मैं नहीं मानता हूं कोई आइस एज होता है या फिर आ, वो कोई एज है।
हम्म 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 हम्म।
वैज्ञानिक थोथला है केवल एक, समझ रहे हैं आप हमारी बात?
अच्छा, वैज्ञानिक सब। अच्छा आप सा, अच्छा आप एमएससी साइंस से किए हैं?
एमएससी नहीं, एमए, एमए मास्टर ऑफ आर्टा।
हम्म। अच्छा, एमए किए हैं। अच्छा अच्छा, एमए किए हैं तो आप साइंस आपको समझ में नहीं आती है कि आइस एज क्या होता है और वैज्ञानिक इसलिए थोथला है।
हाँ बिल्कुल। अब अभी हाँ, साइंस में घुस जाइए आप, साइंस में घुस जाइए, एक के बाद एक थ्योरी, एक के बाद एक थ्योरी, एक के बाद एक, किस साइंस की आप बात करते हैं?
अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म। छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए, जो वो टॉपिक नहीं है तो एमए पढ़ाई किया है ना आपको। अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं देखिए एमए आप पढ़ाई किए हैं, आप क्या साइंस आपसे बात की जाए, आपसे साइंस बात करना तो टाइम टाइम बर्बाद ही करना होगा ना। आप साइंस में पढ़ाई किए होते तो आपको समझ में भी आता।
जी जी।
अब बताइए, अब बंदर से हम बात करें कि अदरक का स्वाद पूछें तो बंदर कभी अदरक का स्वाद बता पाएगा?
अरे
जो हम आपसे साइंस की बात करेंगे।
जो चीज जानते हैं उसी पर टॉपिक पे बात करिए महोदय।
चलो हम आप जो जिस चीज में आप एक्सपर्ट है उसी पे हम बात करेंगे ना, जिस चीज में आप एक्सपर्ट है उसी पे हम बात करेंगे।
हाँ हाँ।
तो आप मुझे ये बताइए मुझे कि श्रुति दर श्रुति परंपरा के लिए भाषा और लिपि भी होनी जरूरी है, भाषा तो कम से कम होनी जरूरी है।
ब्राह्मी लिपि, ब्राह्मी लिपि सबसे प्राचीन लिपि मानी जाती है।
अच्छा अच्छा, ब्राह्मी लिपि कितने साल पुरानी है ब्राह्मी लिपि?
ब्राह्मी लिपि छह सौ छह सौ ईसा पूर्व, छह सौ नहीं, चा, चा, अनुराधापुर, अनुराधापुर, हाँ, अनुराधापुर के अनुसार पांच सौ ईसा पूर्व की मानी जाती है ब्राह्मी लिपि।
अच्छा, सबसे पहला इंस्क्रिप्शन किसका मिला है ब्राह्मी लिपि में?
अशोक का।
ईसा से 500 साल पहले का?
किसी का नहीं, अशोक का मिला है।
हाँ, तो ईसा से 500 साल पहले अशोक थे क्या?
नहीं, तीन सौ ईसा पूर्व के आसपास थे, तीन सौ इक्कीस उनहत्तर जी।
तो ईसा से प- अच्छा, तो ईसा से 500 साल पहले आपने कैसे तय किया कि ब्राह्मी लिपि है?
अनुराधापुर का एक आ, स्टेटमेंट अभी आया है, वो वो बता रहा है कि यहाँ पाँच सौ ईसा पूर्व के आसपास ब्राह्मी लिपि मानी जाती है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा, उनको कुछ आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिला है या वैसे ही शब्द उन्होंने उगला है?
अनुराधापुर से भैया एक ताम्रपत्र मिला है।
अच्छा, ताम्रपत्र। आपने एक बार फिर से रिपीट कीजिएगा, आपने क्या कहा? ईसा से 500 साल पहले ताम्रपत्र।
नहीं नहीं, सॉरी, ताम्रपत्र नहीं, सॉरी, हाँ अभिलेख, अभिलेख मिला है।
हाँ।
सॉरी, निकल गया।
अच्छा, अभिलेख मिला है।
जी।
अच्छा, कोई बात नहीं।
हम्म।
अभिलेख आपको ईसा से 500 साल पहले ब्राह्मी लिपि का मिल गया है।
हम्म।
कौन से राजा का है?
अब भैया जो आर्कियोलॉजी बताता है वही मैं बता रहा हूँ, ऐसा उसमें कोई स्टेटमेंट नहीं दिया, इसलिए इसलिए मैं नहीं बता सकता।
कौन? आई अच्छा, ज- अब बताइए, मैं गूगल पे सर्च करता हूँ, आप बताइए, मैं ही सर्च कर देता हूँ। कौन सी जगह पे आपने बताया?
अनुराधापुर, श्रीलंका।
अच्छा, अनुराधापुर श्रीलंका। अच्छा, श्रीलंका में मिला है।
जी जी।
तो श्रीलंका तो बुद्धिस्ट देश है, वहां पे कहाँ खोज रहे हो यार ब्राह्मी लिपि। हाँ, ये तो बुद्धिस्ट महाविहार दिखा रहा है। श्रीलंका इन इंडिया कनेक्शन, एक मिनट मैं शेयर ही कर देता हूँ, यहाँ पे पब्लिक भी देख लेगी। हाँ, अनुराधा। अच्छा, यहाँ पे वरुण जी लिखते हैं, ब्राह्मणवादी को सब जगह ब्राह्मणवाद प्रतीक दिखते हैं। हाँ, ओके, शुक्रिया आपका वरुण जी। और श्री श्री ऋतु लिखते हैं, मूर्ख से विवाद करके अपना समय बर्बाद ना करें। ओके श्री श्री ऋतु जी, शुक्रिया।
<laughs>
चले, तो ये देखे तो पढ़े तो अनुराधापुर में कहाँ लिखा हुआ है जी, यहाँ पे कहाँ क्या दिया हुआ है थोड़ा बताएं तो हमें हमें तो नहीं दिख रहा कहीं पे लिखा हो कि ईसा से 500 साल पहले, फॉर अराउंड फिफ्टीन ईयर, अच्छा 1500 साल पहले Anuradhapura was the capital of what is Sri Lanka today. Okay, this ancient city in the country north central, कहाँ इसमें, अच्छा the period during which the city was is prime 437 BCE, 1017 CE। Excavation की तो कोई चीज नहीं आ रही है यहाँ पे कि कोई इंस्क्रिप्शन मिला हो। फिफ्थ सेंचुरी सीई। अच्छा, यहाँ पे लिख रहा है and the kingdom was according to the Mahavamsa of fifth century CE Buddhist text from Sri Lanka. ये तो महावंश को बता रहा है ना, फिफ्थ सेंचुरी का बता रहा है ये, ऐसे तो इसने कुछ बताया नहीं इसमें। महावंश की बात कर रहा है जो ईसा से बाद का है। और क्या है, fifth century CE text from Sri Lanka established by king Pandu Kavya in fifth century BC. अच्छा देखिए, टेक्स्ट के आधार पर है जो बता रहा है कि पांचवी सदी का जो टेक्स्ट है वो बता रहा है अपने से हजार साल पहले के राजा की बात। ये बात आई है, इंस्क्रिप्शन थोड़े मिला है।
आप बोल रहे हैं कि इंस्क्रिप्शन मिल गया है। ये बताइए, सम्राट अशोक जो हैं उन्होंने अपने इंस्क्रिप्शन पे कहीं ब्राह्मी लिपि लिखवाया है क्या? ब्राह्मी शब्द लिखवाया है क्या?
नहीं।
नहीं लिखवाया है। अच्छा, ब्राह्मी शब्द कहाँ से पता चला कि इस लिपि का नाम ब्राह्मी है?
बता रहे हैं भैया।
किताब खोलें आप, चले यहाँ पे कुछ सुपर चैट पढ़ते हैं।
अब क्या करेंगे?
नहीं आप देखिए, देखिए आपको पूरा मैंने समय दिया है, आपको तो समय दिया है मैंने, आज पूरा आप डिस्कस करके जाएंगे ना, आप तो इसमें पढ़ के आए हैं, आप एमए किए हुए हैं, तो आपसे तो डिस्कशन तो बनता है।
जी जी। हम्म।
अच्छा, ए के बी डी जो है ये लिख रहे हैं M A master of आर्ट्रा PhD from WhatsApp university. अच्छा, तो एक काम करें विवेश त्रिपाठी, आपको मैंने काफी समय भी दे दिया है, ठीक है ना।
<laughs> जी जी।
चले अगली बार तैयार होके आए। और आपको जानकारी के लिए बता दूं कि ब्राह्मी लिपि जो है वो भी बौद्ध ग्रंथ है एक ललित विस्तर, जो कि संस्कृत में लिखा गया है, काफी बाद में लिखा गया है, उसमें से शब्द उठाया गया है कि बौद्धों की लिपि थी और उसमें से ब्राह्मी शब्द इस्तेमाल किया है। वो शब्द भी बुद्धिस्टों का है। आपने जो भी प्रमाण दिखाने की कोशिश की, या तो बुद्धिस्टों की दिखाने की कोशिश की या इंडस वैली की, आप अपना कोई ब्राह्मणिकल जो है वो सबूत दिखाने में नाकामयाब रहे और दावे आप तो इधर उधर का करते रहे। ऐसे काम नहीं चलेगा भाई साहब लोग। कमाल की बात है कि जितने यहाँ पे आते हैं कॉलर्स, अपना इनका अपना सबूत नहीं होता है।